सबी बालकों और बालिकाओं को मेरा प्यार बना नमस्कार इन दिस वीडियो वी आर गोइन टो डिस्कास वेव्स ओन लिक्विड सर्फेस ग्रवेटी वेव्स एंड रिपल्स इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्राव के साथा पर उठपन तरंगों की और समझेंगे ग्रुट्वियत तरंगों और उर्मिका को हम लोग उर्मिला माटों डेकर की बात नहीं कर रहे हैं हम लोग बात कर रहे हैं उर्मिका की उर्मिका रिपल्स को हिंदी में उर्मिका कहते हैं तो चलिए समझते हैं, gravity waves and repulse को, इससे पहले कि हम लोग gravity waves and repulse को समझें, क्यों ना पहले हम किसी की यादों में खो जाएं, किसी की खयालों में गम हो जाएं, मान लीजे मैं या आप या चलिए हम सब किसी की यादों में गुम किसी की ख्यालों में खुए हुए किसी नदी किसी तलाब किसी जील के किनारे बैटे उनमें पत्थर भीक रहे हैं तो जब भी हम किसी तलाब किसी नदी या किस जील में पत्थर भीकते हैं तो उस माद्या में एक विचोब उडपन होता है एक डिस्टर्बेंस प्रोडूस होता है और वही डिस्टर्बेंस उस माद्या में वही विचोब उस माद्या में तरंग के रूप में संचरित होता है वो डिस्टर्बेंस उस मेडियम में एक वेव के फॉम में प्रपागेट क प्रक्रीति की होती है जो श्रिंग और गल्थ की रूप में आगे बढ़ती है क्रेफ्ट एंड ट्रप के फॉर्म में आगे प्रपगेट करती है अब देखो यहां पर अब यहां जम अपनी बाट स्टार्ट करते हैं लिक्विड के सर्फेस पे जो ट्रांस्वर्स वीव प्रोड्यूस हुआ है उसका वीग उसके वैलासिटी की हम लोग बाट करेंगे उसका वीग दो बातों पे निर्भर कलता है और यहीं से आपको जूलना है मेरे साथ यह बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है आप चाहे किसी भ बहुत अच्छे से समझना है और अच्छे से समझाना मेरा काम है बस आप अपना पूरा समय पूरा ध्यान यहां पर इस वीडियो पर दीजिए चलिए तो मैंने अभी आपको बटाया कि ड्राव के सटा पर जो टरंग उत्पंध हुआ है और उस तरंग का विग यहां से मैं हानी अब लिख सकते है तो ड्राव के सटापर ऑपन यो तरंग का वेग तरंग के वेग त अब58 अवें दो बातों पर निर्भर करता है पहला कौन चाँ चीज है वई जिस पर ये तरंग उटपन हुआ है उसका पहला किस पर निर्भर करेगा ये निर्भर करता है गुरुट्व के कारण उटपन बल पर यानि हम लोग बात कर रहे हैं गुरुट्व ये बल की फोर्स डिव टू ग्रेविटी ये जो विव प्रबगेट कर रहा है लिक्विट के सर्फेस पर उसका वेलोसिटी डिपेंड कलता है फोर्स डिव टू ग्रेविटी इसके आगे आप इंग्लिश में लिखना चाहा है रो लिख सकते हैं फोर्स डिव टू ग्रेविटी उसकी वेलोसिटी दो बातों बेडिपेंट करेगी वन नमबर वन फोर्स दीव टो ग्रैविटी ग्रूट्टू के कारा उट पर नमबल पर एंड सेकेंड सर्फेश टेंशन ऑप डेलेकवीड ड्राव के प्रिष्ट तर्राव पर भी निर्भर कलता है अब अब अगर हम लोग इस प्रभाव को नेगलेक्ट कर दें इस प्रभाव की उपेक्षा कर दें सर्फेश टेंशन का जो एफेक्ट है अगर उसको हम लोग इग्नूर करते हैं तब क्या होगा तब तरंग का वेग तब वेव की वेलोसिटी केवल और केवल डिपेंड करेगी ग्रूट्टू के का कारण उपन बल पर यानिकी फोस्ट डीव तो ग्रैविटी ऑनली इन डैट केस्ट देपेंड उनली ऑन और फोर्स द्व दीव टो ग्रैविटी और उसको कहते हैं ग्रूट्वीर तरंग अगर हम लोग प्रिश्ट तनाव की उपएक्षा गल देते हैं ग्रूट्व कर जो उपञ नभल पर और इसी को कहते हैं गुरुट्वीय तरंगें तो पहले हम लोग गुरुट्वीय तरंगें तो फेले हम लोग फैर्ट का गेफिल देखेंगे गुरुट्विय तरंगों पर प्रिष्ट तरनाओं का प्रभाव देखेंगे बाद में लेगि पहले हम लोग गुरुट्विय तरंगों का वेग निकाल लेंगे थीक है तो चलिए माना कि किसी एक लिक्विट पर किसी एक ड्रव पर तरंग जो है संचरीद हो रहा है वी वेग से संचरीद हो रहा है और किदा से किदा जा रहा है ये भी समझ लीजिए मान लीजिए तरंग जो है वो बाएं से दाएं जा रहा है वी वेग से पहुन्सा सवारा चिज़ा हूँ पाहला चीज़ा आपको मान के चल्णा है तो पहला मैं मान रहा हूं कि एक वेग जो किसी द्रृ। संसिऱ्िट हो रहा है से 22 कि हो जा रहा है और दूसरा चीज मैं यह सिद कर दो मैं ये मानता हूँ कि देखें कि मैं क्या मान रहा हूँ कि तरंग का जो आयाम है उसके तरंग दह की तुलना में बहुत कम है तरंग का आयाम उसके तरंग दह की तुलना में कम है तो देखें मैंने आयाम को बहुत ज़रा नहीं मनाया है तीक है आयाम जो है उसके तरंग दह की दुन्ना में कम है ओके तो यह रहा हमारा एक तरंग जो वायं से डाएं की ओल जा रहा है संज़ाइद हो रहा है वीवेक से और माल लेते हैं कि इस तरंग का तरंग धर लेम्डा है दो वेवलेंड आप डिस वेवीज लेम्डा अब देखो क्या के कंसिडर किया है हमने पहले क प्रोगे तो राइट विद वेलों सिटी वी एंड़ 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 एंपलीट्यूड वेवल एंपलीट्यूड आप डवीव ए मपलीट्यूड अप्डव लेवीव इस वेरी लेस एस कम्पेर चू ड़ गया वेवलेड आट वेव टरंग का आयाम उसके तरंग धर कि तो अपने जगह पर कर रहा है। बिटी गणटी कर रहा है को और कर्ण जो होगा मालेते हैं कि कर्ण अपने जगा पे रिट्टी-गड्टी कर रहा है तो यहां पर भी एक concept लगेगा यहां भी हो सकता है यह तो यह पर ले लिजी आप कलर हम वही रखते हैं और डॉटेट लाइन से दिखाते हैं चलिए तो क्या इतना चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं क्या क्या चीज़ें माना हैं बहुत चीज़ें मान के चल रहे हैं तो अब मान लेते हैं कि इस व्रिट्टी अमार्ग में कण गटी करता है उसकी ट्रीज़ें स्मॉल आर है यह जो ट्रीज़ें होगी यह भी स्मॉल आर ही होगी ओके ओके और एक जीज़ें और है कि यह जो कण होगा यह कण जो अपने जगह पर व्रिट्टी गट्टी करता है वह एक चक्कल लगाने में तरंग के तरंग धैर के बड़ाबर दूरी टै करेगा यह कण जो अपने जगह पर व्रिट्टी गट्टी करता है वह एक चक्कल लगाने में तरंग के तरंग धैर के बड़ाबर गट्टी करेगा तो हमारे पास दो बहुत ही मस्तपूर बिंदू इसको नाम ले दिजे ए यह क्रेश्ट है यानि के स्रिंग है और यह बी है इसको बी ले ले लेते हैं यह गल्ट है तो किसी भी चण ए पे जो कण है उसका चणिक वेग कितना होगा यह देखना है भी हमको और बी पे जो कण होगा या बी पे अगर उसका वेग क्या होगा ए पे उसका शानिक वेग निकालते है दी पे अगर निकालते हैं तो चनिक यह से तडाय नहीं कर रहा हूं जो कण यहांपर विट्टी गट्टी कर रहा है कुंकि तरंग अब बाएं नाएं इसका जो इस दिशा में होगा जश्ट विपरीत वेग के यहां पर अगर आप लेते हैं तो यह ऐसे दिशा में मिलेगा इसको आप विटू ले लिजिए कर्ण का चर्णिक वेग यहां सब्सक्राइए और उसी कर्ण का चर्णिक वेग लिचाम में हैं तो V1 कितना हो जाएगा यह बता दो, देखिए, तरंग जा रहा है, बाहरें से दाएं की ओर, इसका विग V है, आपको माइनस करना पड़ेगा, 2PiR upon T का, यह इस करन का ताचनिक विग होगा, 2PiR upon T, 2PiR यह पूरे दूरी है, और T जो है, एक चक्कर लगाने में लगने वाला समय है, तो V1 is equal to हो जाएगा, V-2PiR upon T, यह यहां का विग है, वही करन जब V पे बहुंचता है, तो उसका चनिक विग कितना है, चलिए आगे बोलते हैं, V पर करन का चनिक विग, कितना हो जाएगा, V2 is equal to V plus 2PiR upon T, क्योंकि 2PiR upon T, यहां पर 2PiR upon T जो है, वह V के विपे दिशा में है, यहां पर 2PiR upon T जो है, वह V के दिशा में है, तो यहां पर आपने माइनस किया है, यहां पर आपने जोड़ा है, V1 is equal to V minus 2PiR upon T, V2 is equal to V plus 2PiR upon T, और अब आप क्या देखते हैं, जब करन, जब पार्टिकल, A से B पे पहुंच रहा है, तो क्या उसका विग बढ़ा है, जी बिलकुल बढ़ा है, यहां पर V minus 2PiR upon T है, यहां पर V plus 2PiR upon T है, यहांने उसक विग बढ़ा होगा, तो उसकी गटी जूलजा भी बढ़ेगी, लेकिन उलजा सनचन का नियम क्या कहता है, उलजा ना तो उपन हो सकती है, नहीं नस्ट होगा, यह जो बढ़ेगा गटी जूलजा, A से B तक आने में करन की गटी जूलजा में जो वृद्धी होगी, ओ कहां ओन आघ हो, यहां से R उपर है, और यहां से R नीचे है, ओनैंने करन के इसे B तक पहुचने में किटना नीचे आ गया है, उसकी मालूं है जब कोई भी कण उपर जाता है तो उसकी इस्टिटिज उल्जा बढ़ती है जब वो नीचे आता है तो उसकी इस्टिज उल्जा घटती है जब भी कोई पार्टिकल सर्फेज से उपर जाएगा उपर जाएगा तो उसका potential energy increase होता है और जब वो नीचे आता है तो उसका potential energy decrease हो के नियम से by the law of conservation of energy ये समझ सकते हैं ये समझ पाते हैं कि ए से बी तक बी तक आने में आने में गटिज उर्जा में जो वृद्धी हुई है गटिज उर्जा में वृद्धी ए से बी तक आने में गटिज उर्जा में वृद्धी किसके बराबर होगा ए से बी तक आने में इस्टिज उर्जा में जो कमी आई है इस्टिटेज उर्जा में कमे के बराबर होगा form डियासं है कोई मिश्किल नहीं मैं फिर से रिपीट करूँंगा पूरी कहाई मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ जिनको जर्रा साभी जर्रा- जर्रा-DS हमने एक वीव लिया है जो किसी द्रोग के सटा पर बायां से दाएं की और संचरित हो रहा है उसका विग वी है और अब हम यह मान रहे हैं कि जो तरंग है उसका आयाम उसके तरंग धैर की तुलना में कम है अगर मैं तरंग ऐसे बनाता हूँ तो यहाँ पर आयाम उसके तरंग धैर की तुलना में है तो आचा तुनादमक है लेकिन यहाँ पर हम यह मा सब्सक्राइब अपने इस्तिधी पर क्या कर रहा होगा और अब किसी भी चाण अगर कर ए पर भी पर जाएगा ना उबर से नीचे तो आएगा ही ना तो एक बडेक्त लिए कितना है यहां प्लस क्यों किया है अगर वर्ति माल में तीजा कलता है उसको कितनी दूरी टाय करनी पड़ेगी तूरी ताय करनी पड़ेगी माल लेते हैं कि पूरा एक चक्कल लगाने में T समय लेता है तो उसका यह वेग कितना हो जाएगा 2 बाइ अबर टी हो जाएगा लेकिन तरंग तो जा रहा है किड़ा तरंग बायां से डाए जा रहा है और A पे जो कन है उसकी दिसा कैसी है उसकी दिसा डायें से बायें है यानि इसके विप्रीत है यानि आपको माइनस करना पड़ेगा V-2 पायरोबंटी हो जाएगा V1 is equal to V-2 पायरोबंटी करण का A पर वेग है करण का B पर वेग प्लस करना है तोरों के दिसा समान है प्लस कर दिया है तो A से B तक आने में उसका वेग बढ़ रहा है उसकी वेलोसीटी इंक्रीज हो रही है यानि काइनेटिक एनलजी भी बढ़ेगा उसकी गटी जोजा भी बढ़ेगी तरह कहीं से आता नहीं है उसकी बढ़ेगा उसकी बढ़ेगा उसकी बढ़ेगा उसकी बढ़ेगा प्लस माइनस वारी क्योंकि हमको अंटर यहां का V2 का स्केर करना पड़ेगा वहां की गटी दूजा जादा है 1 by 2 M V2 का स्केर माइनस 1 by 2 M V1 का स्केर is equal to M into G into H height कितना 2R height का अंटर 2R ना तो यह होगा M into G into 2R तो काटिये वही M M M कट जाएगा यह हो जाएगा V2 का स्केर माइनस V1 का स्केर M और M को यह M, यह M, यह M मैंने cancel कल दिया यह 2 उढ़ने जाकर माइनस इंटू कल दूँगा तो यह कितना हो जाएगा 2 दूनी 4GR हो जाएगा V2 का स्केर माइनस V1 का स्केर अब मैं यहाँ पर value रखूंगा किसका V2 का फिर V1 का तो V2 का value कितना है? V plus 2 pi r upon t का whole square है पर दिकर इसमें minus V minus 2 pi r upon t का whole square है 4GR है और आप इसको solve करते जाएए आप वीडियो forward कर सकते हैं मैं solve करता हूं इसको a का square plus 4 pi square r square t square a square plus b square plus 2ab तो दूनी 4 दूनी 4 हो जाएगा 4 pi r vb तो है divided by tb तो है a square plus b square plus 2ab और वही चीज यहाँ भी करना है minus तो है बाहर हो तो यह हो जाएगा a square plus b square 4 pi square r square upon t square a square plus b square minus 2ab होगा minus देखो अभी मैं plus minus नहीं लगा रहा हूं लेकि यह minus तो देखो लगा भी लेता हूं minus के into होगा ना तो जो plus है तो minus हो जाएगा और जो minus होने वहाला था वो plus हो जाएगा 4 pi r v upon t is equal to 4gr कोई दिक्कर तो नहीं है a square plus b square plus 2ab minus बाहर के minus है यह a square okay plus b square minus था तो जो plus था हो minus हो गया जो minus था हो plus हो गया तो v square से v square दूसरे color से काटेंगे समाच में आएगा चलो मैं blue ले लेता हूँ इससे यह कटम इससे यह कटम इससे यह कटम इससे यह कटम यह दोनों जूड जाएगा और जब यह दोनों जूड जाएगा तो क्या हो जाएगा चाल चाल आट हो जाएगा तो यह हो जाएगा 8 pi r v upon t इक्वल टू फोर जी आर तो कुछ कटेगा क्या बिलकूल कट रहा है जो कट रहा है जो कट रहा है इसमें बिलकूल भी पीछे नहीं हटूंगा आ से आर कट गया चार कम चाल दूनी आठ हो गया अब आपको वी चाहिए तो वी मैं यहीं निकालता हूँ क्योंकि जगह बहुत चाहिए होगा मुझे वी इसगॉल टूर आ गया जी इंटू टी जी इंटू टी अच़ा काट एक मजाँए चाहिं इरफ कम चाल दूनी आठ और यह दका गिटूट डू पाई so v मुझे मिला है gt upon 2pi v is equal to gt upon 2pi अब यहाँ पर t का मान हम निकाल लगते हैं तरंग का वेक v है तरंग का वेक v है और v क्या होता है आपको पता ही है दूरी पता समय होता है तो v को हम लोग क्या लिख सकते हैं या फिर v is equal to हाँ चाहिए v is equal to lambda upon t लिख सकते हैं क्योंकि यह वही दूरी है जो एक चक्क या फिर एक आवर्ट काल में चली जाती है this is the distance covered in time t so v is equal to lambda by t तो यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा t is equal to v by lambda मिल जाता है ओके और रुख जगा बना लूँ मैं अपने लिए सबको अपना जगा खुड मनाना होटा है रोस्त और यह उदा किसा कादो ठीक है चलिए तो जब मैं मान रखूंगा तो मुझे v is equal to मिल जाएगा g upon 2 by तो पहले से है t का मान में v by कुछ तो गलत हो रहा है lambda by v होगा यह कैसे हो टागल दिया समझनी आया lambda by v ok t is equal to lambda by v तो अब यह मिल जाएगा आपको lambda upon v और यह जाएगा v square so v square is equal to g lambda या lambda g lambda g upon 2 by और यहाँ से मुझे मिल गया v is equal to root over lambda g upon 2 by तो यह है गुरुटवी तरंग की चाल या गुरुटवी तरंग का वेग क्या है यह यह है गुरुटवी तरंग का वेग गुरुटवी तरंग का वेग कोई दिक्कर यहाँ टाग होना ही नहीं चाहिए होगा भी नहीं गुरुटवी तरंग का वेग v is equal to root over lambda g upon 2 by repeat करिए मेरे साथ v is equal to root over lambda g upon 2 by क्या हुआ v is equal to root over lambda g upon 2 by और यह है गुरुटवी तरंग क्योंकि यहाँ पर हमने प्रिस्ट तरंग की उपेक्षा कर दिया है surface tension को neglect कर दिया है ignore कर दिया है लेकिन अब जो है surface tension का भी entry होने वाला है बहुत धांसों entry होने वाला है अब हम लोग प्रिस्ट तरंग को भी लेक आएंगे इस खेल में तो देखते हैं गुरुटवी तरंग पर गुरुटवी तरंग पर प्रिस्ट तरंग का क्या प्रभाव पलता है तो प्रिस्ट तरंग का प्रभाव तरंग का प्रभाव गुरुट्वियर तैरंग पर प्रिष्ट दर्राव का प्रभाव तो ले लीजे यह प्रिषी तरंग है जो हमने वहाली यांटा ऐसा कुछ ऑपके यूरिजीन है कि मुल बिंडु से एक्स दूरी पर मुल बिंडु 99 मुल बिंडु कहीं वह बारा, वहाँ से x दूरी पर एक कर्ण ले रहा हूं और उसका displacement मान लिया कितना है किजी भी छण उसका displacement मान लिज़े कितना है y is the displacement of the particle p y is the displacement of the particle p situated at the distance of x from the origin मूल बिंदू से x दूरी पर स्थिट कर्ण p का विश्थापन y है मान लिया y है तो यह y कैसे दिया जाएगा y is equal to हो जाएगा a sin 2 pi upon lambda vt minus x कर्याद ओ जमाना मेरे प्यार का रे यार यही तो है प्रगामी तरंगा समिकरन है प्रगामी तरंगी तो है आगे बढ़ रहा है तो यही तो है उसका विश्थापन समिकरन y is equal to a sin 2 pi upon lambda vt minus x मूल बिंडू से x दूरी पर इस्थित कर्ण पी का किजी भी छण पर विश्थापन y है तो यह इस समिकरन द्वारा दिया जाएगा अब अब देखो यहां से तो आचा थोजी सी कॉंप्लिकेशन बढ़ेंगी थोजी सी दिक्कडे बढ़ेंगी लेकिन बने रहेगा मेरे साथ दिमाग यहीं पर ना चीए और दिल यहीं लगा के रखो दिल कहीं नहीं लगाना मान लेता हूं कि इस वाले बिंडू का जो बिं कि वक्ता तीज्या मैं मान लेता हूं कितना है मान लिया कि वक्ता तीज्या कैपिडल आर है और वक्ता तीज्या का एक फॉर्मला है जो अभी हमारे इस वाले डेरिवेशन से बाहर है तो मैं उस फॉर्मले को डायट लिखूंगा उस डेरिवेशन के लपड़े में अभी हम का वक्ता तीजिया र है तो र बराबर क्या होता है रिख लीजिए वन प्लॉस डी वाई बाई डी एक्स का होल स्क्वेर और इसका पावर होता है ठीवाई टू डीवाइड़ बाई हो होता है तो यह आप इसको नेगलेट कर सकते हैं और इसको हो जाएगा लगबख हम लोग इसके बड़ा वली चकते हैं कि वन अपॉन डी स्क्वेर वाई अपॉन डी एक्स स्क्वेर यह है आपके मन में थोड़ी दूबिदा थोड़ा सा डाउट थोड़ी से संका कन्फ्यूज यह बहुत ही लंबा डेडिवेशन से आता है तो यह हमारा मक्सर इस प्राइब करने नहीं है यहां पर तो आर यानि रेडियस अप कर वीचर यानि कि वक्ता तीजा का फाम्ला है हम यह यह यूज करेंगे लगबख यह इसके बराबर होगा तो इसे काम चल जाएगा आर इस इसको निकालना है तो सबसे पहले मैं निकालता हूँ डी वाई बाई डी एक्स निकाल देता हूँ तो डी वाई बाई डी एक्स कितना होगा आपको इसको एक बाई डिफ्रेंसियेट करना है एक्स के रिस्पेक्ट में इस समीकरन को एक्स के साब एक्स में एक बाई अपकलिट करना है यह तो कॉंस्टेंट बाई जाएगा साइन का डिफ्रेंसियेशन क्या होता है बई साइन का डिफ्रेंसियेशन क्या होगा इसका डिफ्रेंसियेशन होता है कॉस यह हो जाएगा कॉस 2 पाई अपान लेंडा वी टी माइनस एक्स कॉस 2 पाई अपान लेंडा वी टी माइनस एक्स लेकिन आप समझिए कि इस x के साथ 2 pi over lambda का इंटू भी तो है तो x के साथ किसका इंटू है x के साथ minor 2 pi over lambda का इंटू है उसका आप फिर से करोगे तो आपको क्या मिलेगा ये तो पहले से है minor 2 pi over lambda अलग से मिल जाएगा तो अगर मैं इसको जमा लूँ dy by dx मुझे क्या मिलने वाला है minus 2 pi a upon lambda cos 2 pi upon lambda vt minus x मिल जाएगा ये dy by dx है minus 2 pi a upon lambda cos 2 pi upon lambda vt minus x लेकिन मुझे क्या चाहिए मुझे d square y upon dx square चाहिए तो चलिए आगे बोलते हैं इसको एक अफिसर करेंगे तो d square y dx square d square y dx square तो जब हम इसका फिर से alkaline करेंगे तो cos का alkaline क्या होटा है? minus होटा है cos का alkaline minus होटा है तो minus minus plus हो जाएगा लेकिन अभी भी एक twist बचा है चो लिखते जाते हैं पहले तो तो ये minus है minus 2 pi a upon lambda पहले से है तो ये पहले से रखा मैंने मैं कुछ ने करूँगा और cos का मैंने क्या बोला? cos का होगा minus cos का minus sign होगा तो minus minus plus होगा और ये हो जाएगा sin 2 pi upon lambda vt minus x अगेन यहाँ पर x के साथ minus 2 pi upon lambda है तो उसका into होगा तो minus 2 pi upon lambda के into होगा तो क्या बन जाएगा ये? minus a 2 pi upon lambda का square confusion नहीं हो confusion नहीं हो बबाबा confusion नहीं हो पिल्कुल भी confusion नहीं होना चाहिए फिसे समझो dy by dx निकाला कैसे निकाला? इसको करेंगे differentiate इसका उगलन कलते हैं ये पहले से हैं अपने पास sine का cross हो जाता है x के साथ minus 2 pi upon lambda का into है तो ये minus 2 pi upon lambda चाहरे के साथ जो अच्छा था उसके गुणा कलते हैं उगलन आपको मालूम है dy by dx आपको ये मिल गया है minus sine तो minus minus plus हो गया था मामना नहीं पढ़ गया था sine 2 pi upon lambda vt minus x लेकिन x के साथ again minus 2 pi upon lambda है न x के साथ minus 2 pi upon lambda का फिस into है फिस into करिए minus अपने साथ ले कि आएगा और 2 pi upon lambda का square हो जाएगा तो d square y dx square ये मिला आपको तो क्या मैं यहाँ पर a sine 2 pi upon lambda vt minus x को y लिख सकता हूँ बेसक लिख सकता हूँ भई क्यों ने लिख सकता मैं ठीक है लिख सकते हैं तो लिखो ठीक है लिखिए इलिए मैं लिख रहा हूँ क्या लिख रहा हूँ देख लो d square y dx square is equal to minus तो रहे कर भई minus है तो है तो यह होजा है कर दा 4 2 का square 4 होटा है pi square lambda का square 4 pi square lambda का square और minus है नहीं minus है sin a sine 2 pi lambda vt minus x इसके जगह पर ही तो y लिखना है इसके जगह पर ही तो y लिखना है d square y dx square is equal to minus 4 pi square lambda square y अब इस मान को यहां रख दीजिए जब आप मान को यहां पर रखेंगे तो आपको क्या मिलने वाला है तो आपको मिल जाएगा देखो यह 1 upon y dx square है तो इसको उल्टा कर लेते हैं तो 1 by r मुझे मिल जाएगा minus 4 pi square lambda square y बहुत important एक हमें मिल गया है यह हमारे बहुत काम का आने वाला है 1 by r is equal to minor 4 pi square lambda square y once again I am repeating 1 by r is equal to minor 4 pi square lambda square y अब देखते हैं कि आप इतना जद्दो जहड किस लिए इतना तकलीफ कि उठाया है 1 by r निकालने के लिए देखिए क्यों निकाला है तो चलो हम लोग फिस उसी wave को लेते हैं उसी तरंग को लेते हैं यह तरंग हमारा उसी यूँ आगे बढ़ रहा था ओके और हम लोग इस वाले point की बात करते हैं जिसका विश्ठापन कितना है y है ओके और इसकी वक्टातिज्या हमने r ले रखी है अब देखो उस point P की point P यह point P है जिसका विश्ठापन कितना है जिसका विश्ठापन y है अब हम लोग प्रिश्ट तरंग को consider कर रहे हैं हम लोग surface tension को consider कर रहे हैं प्रिश्ट तरंग को भी खेल में ला रहे हैं हम जानते हैं कि प्रेमाब के कारण बहुत इंपेंट पॉइंट है है आपने पढ़ा होगा je पुचे का ते कारण जो आवर्टल साइड होता है जो कॉंकेbreaking होगी साइड में एक रिक्त डाफ आजाता आता है एक एक्सेस प्रेसर आ जाता है कि आपको याद है अगर याद नहीं होगा तो फिर आपको रटना पड़ेगा फिर आपको मुश्किल होगी वह लोगे सार यह समझ नहीं आ रहा है यह कौंसेप्ट है जो आपको 11 में और पर्ष्टे में अल्रडी पढ़ा चुके हैं कि अगर क सिपप्र क्योड की कॉंब्स नहीं यादि नहीं कि अट्रिक नहीं में ऐक यह सबस्क्राइब थाप अवक्तल प्रिष्ट की और कि आवटल प्रिष्ट की और कि और पूरा एक एक चीज में हाप्य आपको लिख करे रहा हूं ताकि पेडिया पढ़ते समये आपको कोई भी खोई भी डाउट ना हो ग्राव के प्रेश्ट ना के कारण एक अटरेक्ट डाब एक अटरेक्ट डाब कितना तो मानीजे कि प्रीछ तनाव जो हो Tibetan T है तो T by R इसने दोजान निकाला है T by R एक अटरेक्टब T by R उपर की ओर कार करेगा उपर की ओर कार करेगा उपर की ओर कार्य करेगा प्रिट तरनाओ के कारण अच्छा ये कबिडल्टी क्या है माना जिस लिक्विट की जिस ड्रव की हम लोग बात कर रहे हैं उसका प्रिट तरनाओ कबिडल्टी है तो जो कॉंकेव साइड है जो आउटर साइड है उसका तरनाओ के लिक्विट की ओर्ट तरनाओ के जाएगा और इसकी दिशा उपर की ओर होगी लेकिन ये तो हो गया कि भाया वहाँ पर एक अटरिक डाब है टीबा या जो उपर की ओर लग रहा है यहाँ पर जो फ्लुइट कॉलम है जो ड्रव इस्तंब है ड्रव इस्तंब का डब किता लगता है ड्रव इस्तंब का डब किटना अमला पढ़ा होगा रो इंटू जी इंटू एच यहां पर क्या लेंगे रो इंटू जी इंटू वाई क्योंकि यहाँ पे उचाई वाई है यहाँ पे गहराई लो उचाई लो वाई है यहाँ पर द्राव इसमकर डाब रो जी वाई नीचे की ओर लगेगा नीचे की ओर नीचे की ओर नीचे की ओर लगेगा तो बिन्दू P पर दो दाब है एक है TBR उपर की ओर और एक है Y0 रोजी वाई नीचे की ओर तब बिन्दू P पर अब देखिए बिन्दू P पर बिन्दू P पर बिन्दू P पर प्रभावी दाब effective pressure at point P effective pressure at point P कितना होगा भई रोजी वाई माईनस TBR ये दाब नीचे की ओर है ये दाब उपर की ओर है रोजी वाई माईनस TBR बिन्दू P पर इतना प्रभावी दाब है रोजी वाई माईनस TBR मान रखने का समय आ गया value पूट करने का time आ गया मान रखने का समय आ गया यानि value पूट करने का समय आ चुका है value पूट करिए तो P is equal to y to y है फिलाल जी टो जी है फिलाल रो टो रो है फिलाल माईनस T टो T है आर कितना है 1 बाई आर स्वारी 1 बाई आर की value इतनी है माईनर 4 पाई square लेमडा स्क्वाई तो माईनर माईनर प्लस हो गया अच्छा 1 बाई आर की value बूट करता हूँ मैं आर की नहीं है 1 बाई आर की value तो T टो T रहेगा 1 बाई आर है ने पूरा यह पूरा 1 बाई आर है पूरा उठा कर रग दो 4 पाई square 4 पाई square लेमडा स्क्वाई तो यहां से P is equal to कुछ तो common आ रहा है y common निकालने पर हमको मिलेगा y के साथ में रो भी common निकाल ला हूँ क्योंकि मुझे इसे एक standard form मिलेकर जाना है y के साथ में रो भी common निकाल ले रहा हूँ तो यहां क्या बच्चा y और रो तो common आ गया तो यहां पर बच्च गया g प्लस यहां पर रो नहीं जा तो रो का divide हो जाएगा लेकिन यह फिलाहाल कितना है यह हो जाएगा 4 πाई स्क्वेर कैपिडल T अब लेम्डा स्क्वेर रो तो यहां से यह चीज़ लाने में निक्कर नहीं होगी यहां पर हमने 1 बाई र की value पूट की है मानर मानर प्लस हो जाएगा पी यहां से हमने रो और y common निकाला है रो और y common आने के बाद यहां पर g बच जाता है यहां पर रो नहीं है तो रो का divide हो जाता है तो अब देखिए जब हम लोग ड्राव के प्रेस्टनाव को ले रहे हैं जब हम लोग लिक्विड के surface tension को consider कर रहे हैं तो जो प्रेस्टनाव होता है रो जी एच होता है रो जी एच होता है रो जी एच तो यहां पर जी के जग़ा पर आपको यह चीज़ें लिखने पड़ी है जिए ध्यान दीजे और यहीं पर आपको अपना ठ्वाचा कल्बना सकती अपना imagination यूज करना है अपना intelligence यूज करना है अपना विद्वता सिद्ध करना है यहां पर पर यह सब्सक्राइब होता है रो इंटू जी इंटू एच तो मैं रहा हूं यहां पर हमने हाइट को वाई लिया है तो रो इसको अचे लिख रहा हूं यह भी तो वही है ना वाई रो जी है यह तो जब लो जब हम लोग प्रिट र्वाग को नहीं लेंगे ना तो जी जी ही रहेगा अगर ट को मझ anlatओ सुझ ही तो वाई रोज ची आएगा प्रीष्ट तनाओं को लेके चलने पर बहुते सब्सक्राइब में लिख रहा हूँ लेके चलने पर जी की जगह क्या लिखना है आपको जी प्लस फोर पाई स्क्वेर कैपिडल टी उपान लेम्डा स्क्वेर रो ले लेता है तब जहां पर पीसे फॉर्मला हमने लिखा था ना एक यहां पर रूट ओवर लेम्डा जी उपान टू पाई तब गुट्वे तरंग का वेग क्या हो जाएगा पहले भी का वेलू पूट कर लेता हूँ हम यहां पर कितना है v is equal to root over लेम्डा जी उपान 2 पाई है तो g का मान यहां पर रख दीवे तो v is equal to कितना हो जाएगा v is equal to हो जाएगा root over root over lambda upon 2 पाई तब पहले से है g का मान काफी लंबा चोड़ा है जब हम लोग प्रिश्टनाओ को लेके चलेंगे तो गुटवी तरंग का विग इजना हो जाएगा यहाँ पे प्रिश्टनाओ को भी हमने अपने कैल्कुलेशन में एड किया है उसको नगर ने उसको नेगलेट नहीं किया उसकी उपैक्षा नहीं किया है तो v is equal to root work lambda upon 2 pi g plus 4 pi squared t upon lambda squared row तब v कैसे लिखा जाएगा पूड़ा solve करते जाएब इंटू करिये यह जाएगा lambda g upon 2 pi plus lambda g upon 2 pi यहाँ पे इंटू करेंकर लेम्डा और Classic कर जाएगा एक लेंडा बच जाएगा डोची दो कड़ जाएगा पाई चे पाई कड़ जाएगा यानि टू पाई टी अपन लेंडा रो बचेगा वाजब गरतफियट नाव को भी लेके चलते हैं प्रभाव आप यहां से देख पाएंगे कि प्री टरनाओ का प्रभाव पढ़ रहा है अब यहां पर माल लेते हैं ठीक है कि लैमडा 0 है जब लैमडा जीटो होगा तो 0 लोकिया पूरा 0 हो गया यह 1 by 1 by 0 infinity हो जाएगा यानि कि lambda 0 के लिए V क्या मिलेगा V अनन्थ मिलेगा कोई लिक्कर तो नहीं है solve करने में पढ़शानी तो नहीं होती है आप सभी यहाँ पर मैस वाले हो क्योंकि मैस वाले ही पेजिस पढ़ता है मिलाल तो V is equal to root over lambda G upon 2 pi plus 2 pi T upon lambda rho अगर lambda 0 है अगर lambda 0 होता है तो V अनन्थ है देख्लों ना बई lambda 0 रखता हूँ यह पुरा 0 हो जाएगा 1 by 0 यानि infinity मिलेगा root over infinity भी infinity ही मिलेगा अनन्थ ही मिलेगा यानि lambda 0 है तो V अनन्थ है अगर मैं lambda को अनन्थ ले लेता हूँ अगर lambda अनन्थ है तो क्या है अनन्थ जालो ये टो जीरो होगा यानि lambda 0 है तो भी अनन्थ है लेमडा अनन्थ है तो भी अनन्थ है तो क्या है यह यानि लेमडा का यह ऐक ऐसा मान 0 और अनंट के बीच में 0 और लेम्डा के लेम्डा is equal to 0 and and लेम्डा is equal to infinity के बीच में बीच में लेम्डा का एक मान होना हुआ लेम्डा का एक कोई ऐसा मान होना चाहिए कोई ऐसा मान होना चाहिए जिसके लिए वी क्या होगा? नियूनतम होगा तो अब हम निकल पड़े हैं लेमडा की एक ऐसे मान की तलास में लेमडा की एक ऐसे वैलू की सेल्च में लेमडा की एक ऐसे वैलू की खोज में जिसके लिए वी मिनिमम होगा वी नियूनतम होगा इससे पहले की आगे बड़ें सोरा एक सायरे सुनिये कि हम फिर से निकलेंगे तलास जिन्दगी हम फिर से निकलेंगे तलास ए जिन्दगी, दुआ कीजिएगा, इस बार कोई बे उपाना मिले लेकिन हमको लेमड़ा का एक ऐसा माहिन चाहिए, हमको लेमड़ा का एक ऐसा माहिन चाहिए चाहिए जिसके लिए वी क्या हो नियुन्तम हो थीक है चलो condition लगाते हैं यह यह गोई प्रिमाग लगाना पड़ेगा पूरा सम्झाएंग अच्छे से तो यहां पर अगर वी को नियुनतम होना है वी को मिनिमाम है तो इसको मिनिमाम होना पड़ेगा तो इसको मैं लिक नहीं रहा हूं यह लिक ही रहता हूं V के निवन्तम होने के लिए इसको निवन्तम होना पड़ेगा बच्चा बालक हो या बालिका लैम्डा जी अपॉन्टम होना पड़ेगा थीक है अच्छा है बहुत अच्छा है तो अगर V को निवन्तम होना तो इसको निवन्तम करने के लिए कि हम ठ्वा सब्घनित लगाएंगे प्रमाटमेटिक लगाएंगे इसको मैं किसी और पदो में चेंजे कर रहा हूं इसको में डेंगो चेंज करने वाला हूं So settlingG on costs Himma दें युब ते लेकिन लेकिन यहांबे माइनस क्या मिलेगा माइनस टू रूट ओवर लैम्डा जी अपन टू पाई ऐसा भी तो मिलेगा तो हम क्या करेंगे जो माइनस मिलने वाला है उसको यहांबे प्लस कर देंगे दिमाग ठीक है प्ले विट चेंपियंस बोलते हैं इसको तो यह हो जाएगा रूट ओवर लैम्डा जी अपन टू पाई रूट ओवर टू पाई टी अपन लैम्डा रो यानि के लिखा हुआ है यह अलग से कोई चीज़ नहीं है हमने इसको ऐसे बैक्त किया है हमने इसको ऐसे एक्सप्रस किया है बस अगर आप इसको स्वाल करोगे मतलब इसको नियूंटम करना चाहता हूं इसको मिनियों करना चाहता हूं ध्यान दीजिए ठीक है अगर मैं बोला हो है यह मिनियों होना चाहिए यह मिनियों होना चाहिए तो आप यह मिनियों होना चाहिए क्योंकि दोनों तो एक ही चीज है तो यह मिनियों होने में दिक्क मैंने को कैसे qongeon है !! यहां में स्वार कंठा रहा हूं हूं इप प्फित फियों तूपवर गट्रिमानरच रूट ऑफॉअ जिटी आफॉट हुआ कैसे लूट पाइ वाइव धु पाइवाइवेवजight नहीं कर παदा दैसे वसे हम यहां है है यह नहीं दूरहर होगह ना जबिया फेलिए पूरे कर दर्ण होना है तो इसको मिनिम्मम होना पड़ेगा धान जीजे मैं कहां इनकिया खाया हूं प्किली मिला लेंदा लिया तो भी अनकिला यानलिया यानि एक पोई के बीच में लेम्डा का एक एक ऐसा मान होगा मैं यदि गूंधा कें मान खोज में रिक ला 550 मान को वी ने तो टू दू लिए नियूंघर नीद्ड़ होना पड़ेगा और इसको नियुनतम होना है तो इससे कम क्या होगी तो यह हो जाएगा लेमडा जी अपॉन टू पाई माइनास रूट ओवर टू पाई टू अपॉन लेमडा रो यह जी रो होना चाहिए इसक्वेर है इसक्वेर को रूट ले लो के कोई दिक्कर नहीं है यह उड़ा जाएगा और जब यह उड़ा जा रहा है तो यह हो जाएगा लेमडा जी अपॉन टू पाई is equal to lambda g upon 2 pi is equal to 2 pi t upon 2 pi t upon lambda rho वह दिकत square root square कल दिया lambda का square हो जाएगा यह lambda का square is equal to यह हो जाएगा 4 pi square 4 pi square t पहले से है divided by rho g यानि lambda is equal to अजाएगा root over 4 pi square t upon rho g तो lambda is equal to 2 pi बहार जाएगा root over t upon rho g यह है lambda का minimum मान यह है lambda का minimum मान नहीं यह है lambda का कैसा मान lambda is equal to 2 pi root over t upon rho g यह दियान दिजेगा lambda is equal to 2 pi root over t by rho g डिवाड यह है t by rho g lambda का यह एक ऐसा मान है जिसके लिए v नियुन्तम होगा lambda का यह एक ऐसा मान है जिसके लिए v नियुन्तम होगा और इसको lambda c से दिखाएंगे इसे कहते हैं critical wave length यह एक एक एसा मान है जिसके लिए v नियुन्तम होगा और इस lambda को हम lambda c से दिखाएंगे 2 pi root over t upon rho g इसको कहते हैं klantic तरंग डहरी आने की critical wave length तो जब आप lambda का एक ऐसा मान निकाल चुके हो जिसके लिए v नियुन्तम होगा v minimum होगा तो v minimum निकालने में क्या देरी है v minimum रख दीजिए lambda c root over क्या क्या है बई value कहां के यहां पर lambda g upon 2 pi यानि कि lambda c upon lambda c g upon 2 pi lambda के जगा पर lambda c रखना पड़ेगा plus ok 2 pi t upon 2 pi t upon lambda c rho है न बई बच्चा rho है यह चलिए lambda c के मान अक्टे जाते है so v minimum is equal to lambda c कहां गया 2 pi root over t upon rho g कोई डिक्कट हो नहीं है 2 pi root over t upon rho g यह पहले वाले टर्म के लिए था second वाले के लिए क्या करना पड़ेगा इसको उल्टा करना पड़ेगा पहले बात तो यह यानि कि 2 pi t upon rho तो हमारे साथ है lambda c 1 by lambda c यानि इसको उल्टा करिए तो यह हो जाएगा 1 upon 2 pi इसको उल्टा किया यानि कि आपको मिलेगा root over आपको मिल जाएगा root over rho g upon t मिल जाएगा कोई दिक्कट कोई पुश्केल कोई परसानी नहीं है तो चलिए आगे बलते हैं v minimum देखते हैं a कितना रहा है यह 2 pi से 2 pi खलास फिनिश हो जाएगा ठीक है g है और यह root over अभी रखता हूँ मैं अभी उसको ऐसे ही रख रहा हूँ g को g रख दिया यह root over तो देखो root जो है root करना root तो जाचा अजीब ही लग रहा है इसको लिख देटे हैं t upon rho g का पावर कितना 1 by 2 लिख देटे हैं है वही तो जाचा अलग प्रिकेश लिखा है यहाँ जबे 2 pi और 2 pi खलास कहानी खतम तो कितना बज़ गिया 2 by 2 by cancel t upon rho t upon rho बज़ गिया है और यहाँ भी बज़ गिया है इसको भी अपनाश लिख देटे हैं कुछ rho g rho g upon t का पावर 1 by 2 लिख देते हैं अब यह भी मुश्किल है स्वाल करना है आगे बढ़ना है आपको v minimum is equal to root over ठीक है क्या हो जाएगा यह यह g का पावर 1 है यह g का पावर 1 by 2 है minus 1 by 2 तो उपर आएगा तो यह minus 1 by 2 हो जाएगा यानि कि क्या पचेगा आपके बाद आपके बच जाएगा t upon कितना t upon यह जाएगा उपर तो minus लेके आएगा न अपने साथ minus 1 by 2 जाएगा तो 1 में से minus 1 by 2 यानि यह हो जाएगा g t g t upon rho का पावर कितना 1 by 2 यह एक में से आदा जाएगा तो आदा ही बचेगा तो आदा ही बचाया हूँ है plus तो यह भी t है यह t का पावर 1 है यह t का पावर 1 by 2 है तो 1 में से अगर तो 1 by 2 जाता है तो क्या बचेगा तो t का पावर 1 by 2 बचेगा यानि कि यह हो गया t और यह हो गया g t और g का पावर 1 by 2 है लेकिन रो का पावर क्या होगा रो नीचे में 1 है उपर में 1 by 2 है तो 1 by 2 अगर नीचे आता है तो माइनस होगा 1 में से माइनस यानि कि बचेगा आपको ऐसा कुछ बच जाएगा बच्चा तो यह confusion नहीं होना चीए फिस में बता ला हूं वी मीनिमम लेमडा c g अपन 2 pi प्लस 2 pi t अपन लेमडा c 0 यहां पे अपने लेमडा c का मान रख दिया है आपने बच commandments c का मान रखना है हल करना है, हल करने बें आपको इतना मिलेगा, यह और यह दोनों एक ही है, यानि कि अगर इसको एक माल दूँ, अगर इसको मैं एक माल दूँ, तो एक और एक दो हो जाएगा, एक और एक कितना हो जाएगा, एक और एक दो हो जाएगा, तो चलिए आगे बलते हैं, तो V minimum is equal to एक एक दो यानि रूट ओवर रूट ओवर टू जी टी अपन रो का पावर वन बाई टू है वन बाई टू है अच्छा वन बाई टू अच्छ नहीं लिखाया गया तो वन बाई टू को अच्छ लिख दिया मैं वन बाई टू है तो V minimum is equal to रोट टू लिख सकते हैं इसको क्यों है रोट टू और इसको भी क्या लिखेंगे वन बाई टू लिखेंगे याने gt upon rho का पावर कितना आ गया 1 by 4 आ गया V minimum V minimum is equal to rho 2 gt upon rho का पावर 1 by 4 यह है V का minimum मान this is the minimum velocity V minimum is equal to rho 2 gt upon rho 1 by 4 यहां तक कोई डिक्कट हो नहीं है अब चलिए अब हम आते हैं gravity wave और repulse के उपर यह हमने यहां तक V minimum निकाल लगा है अब हम condition लगाएंगे हमने यहां पर ड्राव के प्रिष्ट पर उटपन तरंग का wave निकाल लगा है यहां पर g को भी consider किया है t को भी consider किया है तो V is equal to कितना मिला हमको V is equal to मिला है root over lambda g upon 2 pi plus 2 pi capital t upon rho lambda यह lambda rho टीक है lambda rho यही है ना चेक कर लेते हैं बाख चेक कर लेते हैं V is equal to root over lambda g upon 2 pi plus 2 pi t upon lambda rho V is equal to root over lambda g upon 2 pi plus 2 pi t upon lambda rho और अब वक्त आ गया है wishes पर इस्थितियों पर बाट करने का अब हम लोग बाट करेंगे special cases की wishes इस्थितियों की बाट करेंगे तो case number one देखते है case number one अगर मान लिजिए कि द्रव के सता पर जो तरंग उठपन हुआ है उसका तरंग धहर क्रांटिक तरंग धहर से कम है it means if lambda is less than less than lambda c अगर lambda lambda c से कम है अगर तरंग धहर कांटिक तरंग धहर से कम है if wavelength of the weave is less than the critical wavelength तो देखो यार ये जितना कम होगा ये उटना ही ज्यादा होगा ये जितना कम होगा ये मान उटना ही कम होगा तो इसको नगलट मान लेते हैं इस इस्टिटी में V is equal to मिलेगा root over 2 pi capital T upon lambda rho यानि यहाँ पर wave का velocity मेंली किस पर depend करेगा on the surface tension of the liquid and इसी को हम लोग बोलते हैं repulse यानि की उर्मिका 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 यानि की जब lambda is less than lambda c होगा उस condition में वेग जो होगा वो मेंली मुख के रूप से तरंग धर पर निर्पार करेगा और इस स्टिटी में उर्पाने तरंग को हम क्या कहेंगे उर्मिका कहेंगे repulse कहेंगे अब आते हैं हम case number 2 पे अगर मान लीजें lambda is greater than lambda c ये जितना ज्यादा है इसका मान उठना ही कम होगा तो मान लो इतना ज्यादा है कि ये बाउट ही नगन हो गया है इस स्टिटी में वी इस क्वाल टू हो जाएगा रूट ओवर लैम्डा जी अपान 2 पाई v is equal to ρo'a λैम्दा zero दूपाई यानि यहाँ पर तरंग का वेख ग्रेविटी जीप पर रिफार करेगा और इसी आ हम ग्रेविटी वेवस कहते है WOW ग्रेविटी वेवस यानि कि गुरुटविय तरंग कहते है बच्चा बाला खोयर बालिकाथ है तो बच्चा तो देखें भाई कर्णिस बहुत साभ है अगर तरंगधार कर्कांटिक तरंगधार शेझтов से ज्यादा है 7 टॉट्वीं तरंग ओके और यहां पर हमने हमने कमानिसे कम होता है तो त्रंग उस्टाव पर सेंच्षडित ही नहीं हो पाएगा propagate ही नहीं कर पाएगा और यहां पर जो हमने lambda एक निकाला है कहां गया कहां गया कहां गया यह lambda जो निकाला है इसे क्रांटिक टरंग धर कहते हैं इस टरंग धर के लिए विग निवनितम होगा तो इस वीडियो में हमने discuss किया है gravity waves and difference को तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही हम लोग मिलेंगे अपने अगले वीडियो में किसे नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए अलवीदा